कुछ महानुभावों से जब चर्चा होती है तो ऐसे शब्द भी निकल कर आते हैं कि अब तो नई नौकरी के लिए प्रयास ही छोड़ दिए हैं, व्यापार में जो चल रहा है वो ही ठीक है, बस मैनेज कर रहे हैं, हमारा भाग्य ही कुछ ऐसा है, गृह व्यवस्थाएं ही कुछ इस तरह से मिली है कि नए लोग आते हैं बहुत आगे बढ़ जाते हैं, परंतु व्यवहार कौशल होने के बावजूद, हुनर होने के बावजूद हम वहीं के वहीं रह जाते हैं। जो महानुभाव इस तरह के विचारों के साथ में होते हैं, एक बार वो खुद को वाकई में रोकें, आसपास प्रकृति को देखने वाले हों, सूर्य की अवस्था, चंद्रमा की स्थितियाँ, आसपास जो नदियों का प्रवाह है, प्रकृति की जो स्पंदन की स्थितियाँ हैं, ऋतुओं का परिवर्तन है, कुछ भी नहीं रुकता। जो बच्चे निरंतर खेलकूद के साथ में हैं, कल वो ही कॉलेज जाते हुए नजर आएंगे और आगे बढ़ते हुए प्रतीत होंगे। प्रत्येक व्यक्ति विशेष के साथ में यही प्रक्रिया रही। इसी वजह से कहीं पर भी किसी भी सिरे के साथ में यदि प्रयास करने छोड़ दिए हैं तो हम ईश्वरीय व्यवस्थाओं के साथ में तारतम्य को पूर्णतया नकार रहे हैं। इसी वजह से हम कहीं पर भी हों, कैसे भी अवस्था में हों, कितनी भी जद्दोजहद के साथ में हों, एक बात बारंबार खुद को याद दिलाते रहें, हम प्रयास करना नहीं छोड़ सकते, हम प्रयत्न से दूर हो नहीं सकते। भीतर की जिजीविषा के साथ में जुड़ते हुए जीवन यात्रा को देखने की आवश्यकता है ही, और पूर्णकालिक तौर के ऊपर है। स्वयं के भीतर की भावनाओं तथा संभावनाओं के साथ में जुड़ना आवश्यक है और वो ही जीवन यात्रा है। लक्ष्य बनाना, लक्ष्य सजाना, जीवन को लक्ष्य की आकांक्षाओं के साथ में जोड़कर उसके प्रति कर्म करना, यही एक आवश्यक बिंदु है और यही जीवन यात्रा का प्रभावी क्रम है। इसी वजह से आप किसी भी सिरे के साथ कहीं पर भी हों, ये लग रहा हो कि अब तो उम्मीद है ही नहीं, वहाँ पर भी खुद को एक ही बात कहिएगा, एक बार प्रयास करके देखते हैं। और इसी अवस्था के साथ में किए गए प्रयास अंततोगत्वा व्यक्ति विशेष के लिए सार्थकता लेकर आते हैं और वहीं से पुनः उत्थान की प्रक्रियाएं भी अग्रगामी होने लगती है। 55 वर्ष की उम्र में नई नौकरी नहीं ढूंढ सकते तो क्या रिटायरमेंट डिक्लेयर करते हैं खुद के लिए? 70 वर्ष की उम्र के साथ में अभी भी व्यापार करना पड़ रहा है, परंतु मन के भीतर की व्यवस्थाएं नहीं है। मानते हैं 10 घंटे काम नहीं कर सकते, परंतु 3 घंटे की ओर तो जा सकते हैं, वो प्रयत्न करना भी छोड़ दें क्या?
जब व्यक्ति इस साहस के साथ में खुद के भीतर की अवस्थाओं को लेकर चलता है, वो एक साहसिक यात्री के रूप में इस पूरी ही जीवन यात्रा को देखने वाला होता है, इस पूरे ही जीवन दर्शन को देखने वाला होता है। बहरहाल इन सारी ही चर्चाओं के बाद और साथ हम आपके समक्ष 11 OCTOBER 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां सिंह राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगी। द्वादशी श्राद्ध कर्म आज के दिवस में ही पूर्ण किया जाएगा। मघा उपरांत पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र स्थितियां, बुधवार, आश्विन मास कृष्ण पक्ष चल रहा है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। स्टॉक मार्केट से संबंधित कामकाज आज आपके लिए पॉजिटिविटी लिए हुए हैं। जॉब में जो एसोसिएट्स हैं या साथ में जुड़े हुए लोग हैं उनके हितों का भी ख्याल रखिएगा। आसपास के लोगों को संभालने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। आकस्मिक धन लाभ व्यापारिक जीवन में हिस्सेदार के रूप में सामने आ रहा है। भूमि संबंधित कामकाज में तीव्रगामी होकर खुद को आगे बढ़ाने की आवश्यकताएं हैं। आध्यात्मिक तौर पर प्रगतिशीलता आपके लिए स्थापित होकर आगे बढ़ रही है। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग मेजर्स को अपनाकर चलने की कोशिश कीजिएगा। पारिवारिक जनों के साथ में किसी भी तरीके की नकारात्मकता को अपने साथ अपनाकर चलने से बचने की ज़रूरत यहाँ आपके लिए रहने वाली होगी। और वहीं पर जो महानुभाव पुनः शिक्षा की ओर जाना चाहते हैं नौकरी पेशा जीवन के साथ, यह समय आपके लिए स्वागत योग्य स्थितियों को दर्पित कर रहा है। वृषभ राशि, यात्राओं से थोड़ा सा संभल कर चलने की ज़रूरत रहेगी, यानी कि स्वास्थ्य के प्रति तथा यात्राओं में जो एक एक्सर्शन निकल कर आता है उसके प्रति सावधान रहें। नौकरी पेशा जीवन में यहाँ आपने कोई भी कमिटमेंट किया हुआ था तो किस तरह से उसको निभाएंगे, कैसे टीम को मोटिवेट करेंगे, ये प्रक्रिया अपने साथ अवस्थित और व्यवस्थित करके आप चलते चले जाएं। शुक्र प्रधान राशि के महानुभावों के लिए मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी रहने वाली होगी। कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने निकल कर आ रहा है तो पूरी पूरी ऊर्जा के साथ में उस ओर बढ़ना तथा स्वयं को संभालना एक आवश्यक क्रम आपके लिए यहाँ पर रहने वाला होगा। मन के भीतर किसी भी सिरे की नकारात्मकता को यहाँ स्थापित करने से आपको बचने का प्रयत्न करना चाहिए। इसके लिए निरंतर विनायक आराधना का क्रम अपने साथ बनाकर रखें। ये स्पष्टता है कि यहाँ आपको प्रबंधन संबंधी कामकाज में बेहतरी मिल सकती है। जो महानुभाव किस रिलेशन के साथ में चल रहे हैं उन्हें भी आज सुखद पल समक्ष मिलने वाले रहेंगे, जो संतुष्टि का प्रगाढ़ आधार हैं।
मिथुन राशि, यहाँ नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, त्वरित गति के साथ कोई भी निर्णय अपने साथ गतिमान करने से आप थोड़ा सा रुक कर चलिएगा। यहाँ आपके लिए मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी इवॉल्व रहने वाली रहेगी। जो भी महानुभाव खानपान संबंधी कामकाज में है, निर्णय में थोड़ा सा संभल कर चलने की ज़रूरत है। जल्दबाजी के सिरों को अपने साथ रखने से आप बचते चले जाएं और वहीं पर जो भी महानुभाव नए सिरे से किसी कामकाज की ओर जाना चाहते हैं, श्राद्ध पक्ष के बाद में उस ओर बढ़ सकते हैं, परंतु जो स्ट्रेटजी है उसको यहाँ डेवलप किया जा सकता है। और इसी के साथ में सिचुएशनल बेसिस के ऊपर अवेयर रहकर खुद को यहाँ प्रोग्रेसिव करने की रिक्वायरमेंट है। वहीं नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, अनुशासित आज आप ज़रूर रहिएगा। लोगों के द्वारा कही गई बातों में पुनः हमें प्रत्युत्तर देने की हर एक जगह आवश्यकताएं नहीं है, ये मंतव्य भी आप स्पष्ट करके चलते चले जाएं। वहीं कर्क राशि, धनागमन में वृद्धि है। रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी आपके लिए रहने वाली होगी। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग मेजर्स को अपनाकर आप चलने की कोशिश करते चले जाएं। चंद्रमा प्रधान राशि के जातक यहाँ पर स्वास्थ्य का जितना ख्याल रखेंगे उतनी बेहतरी है। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों के साथ वृद्धि के प्रतिमान बने हुए हैं। जो भी महानुभाव स्वयं को यहाँ किसी भी नई रोल प्लेइंग अप्रोच में कामकाज में देख रहे हैं, प्रोफाइल चेंज की पोजीशंस निकल कर आ रही है, वहाँ एक्सपीरियंस नहीं है, तब भी संभावनाएं बड़ी है, तो खुद को जोड़ते चले जाइएगा। आगे की संभावनाओं के साथ में बेहतरी निरंतर रहने वाली रहेगी। ये स्पष्टता भी ज़रूर रखें। क्रिएटिव फील्ड स्पेसिफिक में पॉजिटिविटी आपके लिए कंटिन्यूअस नोट के ऊपर बनी हुई है। वहीं हम बढ़ते हैं सिंह राशि की ओर। आत्मविश्वास के साथ में पूरी पूरी वृद्धि सिंह राशि के महानुभावों के लिए बनी हुई है। आर्थिक स्तर पर जो लंबे समय से आप घर्षण महसूस कर रहे थे, दुविधाएं महसूस कर रहे थे, उससे बाहर निकलकर आप अपनी जीवन यात्रा को देखने वाले होंगे। गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनके साथ कामकाज की स्थितियों को आगे बढ़ाया जा सकता है। आपके लिए यहाँ अनजाने तौर पर आ रहे अवसर आज पूरी ही यात्रा में बदलाव का बड़ा संकेतक बनकर समक्ष आ सकते हैं। इस एक बात को भी क्रमिक स्तर पर अपने साथ में आत्मसात करके चलें। सिंह राशि के महानुभावों के लिए मैन्युफैक्चरिंग तथा ऑटोमोबाइल संबंधी कामकाज के साथ में यहाँ अटमोस्ट लेवल ऑफ पॉजिटिविटी बनी रहने वाली होगी। और वहीं जो कार्य लंबे समय से अटकाव की ओर थे, वहाँ पुनः प्रयत्न करते चले जाना आज के दिवस की संभावनाओं को अभूतपूर्व आधार देने के बराबर रहेगा। जो रुपया पैसा अटका हुआ है उसकी पुनः प्राप्ति के लिए जो भी चेष्टाएं बढ़ाई जा सकती है, वहाँ पर भी आप प्रयत्नशील ज़रूर रहने वाली रहें तो बेहतरी। वहीं कन्या राशि, खर्चों पर नियंत्रण रख कर आगे बढ़ने की आज आपके लिए आवश्यकताएं रहेंगी। मन के भीतर किसी भी तरीके की नकारात्मकता को जन्म देने से आपको यहाँ पर बचना चाहिए। बुध प्रधान राशि के महानुभाव नए से नए सिरों के साथ कामकाज को देखते चले जाएं, उस ओर बढ़ते चले जाएं तो अधिक बेहतरी। और वहीं पर गृहस्थ पक्ष के साथ में किसी कामकाज की शुरुआत कर चुके हैं, लग रहा है कि गलती करती है, सामंजस्य नहीं बैठ रहा है, गृहस्थ में सामंजस्य अच्छा है परंतु यहाँ नहीं बैठ पा रहा है, धैर्य के साथ में पुनः आप विचारवान रहकर चलें। ये वो समय अंतराल है जहां पर बैंकिंग संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी आ सकती है। पुनः प्रयास की रूपरेखा को अपने साथ आप बनाकर जरूर चलिएगा। वहीं तुला राशि, स्टॉक मार्केट के साथ में आज पॉजिटिविटी बनी हुई है। नौकरी पेशा जीवन में यहाँ कोई भी इंटरव्यू आदि निकल कर आता है, प्रोफाइल चेंज के मेजर्स निकल कर आते हैं, उस और जुड़ना आपके लिए बेहतर रहेगा। कला संबंधी क्षेत्र विशेष में यहाँ महत्वपूर्ण तौर पर आपके लिए बेहतरी रहने वाली होगी। जो क्रिएटिव मेजर्स है उसके साथ खुद को आप एस्टेब्लिश करते चले जाइएगा। और वहीं शुक्र प्रधान राशि के महानुभाव यहाँ स्वयं को एक तरह से नए कामकाज की ओर लेकर जाने का मानस यदि बना रहे हैं तो अब कुछ और विचार करने की आवश्यकता नहीं। गृहस्थ पक्ष के साथ तथा संतान पक्ष के साथ यात्राएं यहाँ बेहतरी देने वाली होंगी। मन में संतुष्टि के वाहक आधार निकल कर आ सकते हैं। वहीं घर परिवार की ओर से कोई भी आ रही सूचना को प्रॉपर बेसिस पर डिकोड करके ही डिसीजन लीजिएगा। आज ये एक आवश्यक क्रम है जो मन के भीतर मौजूद रहे तो अच्छा। वृश्चिक राशि, घर परिवार के साथ में सामंजस्य बना रहेगा। नौकरी पेशा जीवन में मान सम्मान में वृद्धि है। आज आप भागदौड़ के साथ में खुद को पूरे तरीके से संतुष्ट महसूस करने वाले रहेंगे। जो किसी भी सिरे के साथ में कार्य अटके हुए थे वहां पुनः ऊर्जावान होकर प्रयास करके अपनी जीवन यात्रा को सार्थकता के स्वरूप में देखने की पूरी पूरी ज़रूरत बनी हुई है। इसे एक मूल मंत्र को काबिज करके आप आगे बढ़ते चले जाइएगा। इस दिवस की यात्रा विशेष के साथ में मन के भीतर कोई भी तरीके की नकारात्मकता को जगह देना बिल्कुल ठीक नहीं। ऊर्जावान होकर अपने आज के दिवस की पृष्ठभूमि को अपने साथ जोड़ने की पूरी पूरी आवश्यकता है। यही एक मूल आधार अपने भीतर तक आप संरक्षित करके यदि चले जाते हैं तो बेहतरी है। और वहीं ये निवेदन है आपसे कि आज के दिवस में माता तथा पिता के साथ जो वात्सल्य प्राप्त हो रहा है, जो संतुष्टि प्राप्त हो रही है, उसके साथ और अच्छे से गतिमान होते चले जाना बेहतर क्रम है और मन वहीं से एक स्थिरता प्राप्त करने वाला रहेगा। धनु राशि, यहाँ धनागमन में वृद्धि है। लंबी दूरी के निर्णय लिए जा सकते हैं। छोटी छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज विराट सफलता की ओर लेकर जाने वाले होंगे। बैंकिंग संबंधी कार्य हो गया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी वर्किंग बेस हो गया, अटमोस्ट लेवल ऑफ पॉजिटिविटी आपके साथ में यहाँ एस्टेब्लिश रहने वाली होगी। सिचुएशनल बेसिस पर अवेयर रहिएगा। कमीशन संबंधी कामकाज में बेहतरी के आधार आप एक क्रमबद्ध सिरे के साथ में देखने वाले होंगे। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि के प्रतिमान बने हुए हैं तथा जो भी महानुभाव टेक्निकल लेवल के साथ में किसी भी सिरे को अपने कामकाजी स्तर पर स्थापित करना चाहते हैं, यानी तकनीकी क्षेत्र विशेष के साथ में कोई भी संभावना को उद्वत करके आप चलना चाहते हैं, तो उस और भी तीव्रगामी होकर खुद को स्थापित करने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए यहाँ पर बनी हुई है। मकर राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी रहने वाली होगी। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग मेजर्स को अपनाकर चलिएगा। जो भी महानुभाव विदेश संबंधी कार्यों में है, आज पुनः प्रयास की अवस्थाओं को लेकर चलें। वकालत संबंधी कामकाज हो या फिर पब्लिक रिलेशन से संबंधित कोई भी अप्रोच, आज आपके द्वारा कहे गए शब्द तथा आपके द्वारा प्रकट किए गए विचार ऐसे क्षेत्र विशेष में आपके कामकाज में काफ़ी हद तक मददगार साबित हो सकते हैं। और राजनीतिक क्षेत्र में यदि आप हस्तक्षेप रखते हैं तो आज के दिवस में नए आ रहे अवसरों के साथ में तारतम्य आपके लिए बना रहने वाला होगा। शनिदेव प्रधान राशि के जातकों के लिए यहाँ पर निवेश में संभलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। इसी एक बात को अपने साथ आत्मसात करके आगे बढ़ने की अवस्थाओं को आप जरूर देखें। वहीं शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, व्यापारिक जीवन में बेहतरी आपके लिए बनी हुई है। नएपन के साथ में कोई भी शुरुआत करना चाहते हैं, 2 से 3 दिनों तक उसकी प्लानिंग करें, फिर आगे बढ़ सकते हैं। आज कोई भी इंटरव्यू सामने निकल कर आ रहा है तथा महत्वपूर्ण चर्चा यदि है तो हम कैसे फैक्ट्स को कैरी करेंगे, कैसे खुद को धैर्यवान करके आगे बढ़ने वाले होंगे, ये विचारधारा अपने मनोयोग के साथ में स्थापित ज़रूर करते चले जाइएगा। वहीं कुंभ राशि के महानुभावों को टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में भी काफ़ी हद तक पॉजिटिविटी मिलती चली जाएगी। बिजनेस पार्टनरशिप हो या फिर कोई भी ऐसी अवस्था विशेष जहां पर आपको ही निर्णय लेना है, त्वरित स्तर के साथ में खुद को आप प्रोएक्टिव रखें तथा डिसीजंस की ओर जाने वाले रहें। ओवर थिंकिंग की अप्रोच से बचिएगा। कोई भी हल्की फुल्की नकारात्मकता आई है, लगातार उसी पर विचारवान है और खुद को परेशान किए जा रहे हैं, ऐसी अवस्थाओं से संभलना जरूरी। मीन राशि, सोच में किसी भी तरीके की रुग्णता को अपने साथ स्थापित करने से आप बचने वाले हों। यहाँ विदेश संबंधी कार्यों के साथ में वृद्धि अवस्थित तथा व्यवस्थित रहने वाली होगी। वहीं आप ये भी गौर करें कि आज एकांत की आवश्यकता मन को है, जिससे शांत चित्त एक धारा मन के भीतर प्रस्फुटित हो पाए। जो महानुभाव रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज, लॉजिस्टिक ट्रांसपोर्टेशन के साथ में जुड़े हुए हैं, आज आप अपने निर्णय में थोड़ा सा धैर्य रखकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। जल्दबाजी किसी भी सिरे के साथ में, किसी भी अवस्था के साथ में बिल्कुल भी ठीक नहीं। और वहीं पर जो आप प्रबंधन संबंधी कामकाज में नए सिरों के साथ में खुद को स्थापित करना चाहते हैं, उस लिहाजा भी ये समय आपके लिए बेहतर से बेहतर कहा जाएगा। इसमें कोई भी रुकावट तथा बाधा उपस्थित नहीं है। हम आपसे निवेदन करेंगे कि आज दान पुण्य की स्थितियों को श्राद्ध पक्ष के साथ में स्वयं के साथ जरूर जोड़िएगा। मन के भीतर संतुष्टि लगातार स्थापित होती चली जाएगी। तो ये था 11 अक्टूबर 2023 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं आभार।